हेलो स्टूडेंट, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल JiWa Biology। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं lucknow university के एडमिशन से रिलेटेड। तो आप सबको ये जानकर बहुत खुशी होगी कि अंडर ग्रेजुएट जो भी कोर्सेज हैं lucknow university में, उन सभी का एप्लीकेशन फॉर्म आ चुका है। अभी तक पोस्ट ग्रेजुएट का नहीं आया है, तो आप आ, मतलब परेशान ना हो। अगर आप पोस्ट ग्रेजुएट के एस्पिरेंट हैं या पोस्ट ग्रेजुएट में आप एडमिशन लेना चाहते हैं lucknow university में, तो परेशान होने की जरूरत नहीं है। कुछ दिन में वो भी जल्द से जल्द आ जाएगा। जैसे आएगा हम आपको उसकी भी इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचा देंगे। तो आज इसके इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं अंडर ग्रेजुएट एडमिशन में किस तरह के कोर्सेज। देखिए यहाँ सारे कोर्सेज है, B A, B S C, B com और लगभग ऑलमोस्ट सारे सब्जेक्ट से। उसके बाद आपको फार्मा के भी कुछ कोर्सेज हैं, आप इन सभी कोर्सेज में आप अप्लाई कर सकते हैं अंडर ग्रेजुएट में। तो फॉर्म कैसे फिल करें उसके बारे में हम लोग इस बारे में बात करेंगे। अगर किसी तरह का कोई भी क्यूरीज है सब्जेक्ट या फॉर्म से रिलेटेड, तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करके बता सकते हैं। हम कोशिश करेंगे आप तक जल्द से जल्द उसका जवाब पहुंचा सकें। तो चलिए बात करें, सबसे पहले आपको क्या करना है कि गूगल पे जाना है, lucknow university सेलेक्ट करेंगे तो ये इसका ऑफिशियल वेबसाइट है जिसपे आपको इस तरह का लोगो बन के आ जाएगा। तो इसमें आप करने के बाद आप जैसे इसको ओपन करेंगे, क्लिक करते ही आपको ये आपको पॉप अप मैसेज आ जाएगा ऊपर खुल करके ही। इसको आप किसी दूसरे फ़ोन से भी स्कैन करके कर सकते हैं या जस्ट इस पर आप क्लिक करके आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं। सबसे पहले इसमें रजिस्ट्रेशन करना होता है, lucknow university रजिस्ट्रेशन नंबर आपको मिलता है, उसी से आपका एप्लीकेशन फॉर्म नेक्स्ट खुलेगा भी। ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है आपके आगे के लिए, एडमिट कार्ड से रिलेटेड और एग्जाम में आपको पार्टिसिपेशन से रिलेटेड ये एक आपको रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाता है। इसी से आपका नेक्स्ट टाइम आप किसी तरह का कोई भी एडिट या कुछ भी कर सकते हैं। तो इसको रजिस्ट्रेशन करने के लिए सबसे पहले आपको इसमें डिटेल डालने पड़ेंगे, जिसमें आपके पर्सनल डिटेल होंगे, फादर नेम होंगे, मदर नेम होंगे। आप पर्सनल डिटेल में आपके जो है gender, domicile, caste, caste certificate number देना पड़ेगा, कास्ट सर्टिफिकेट आपको अपलोड भी करना पड़ेगा, nationality, religion, blood group, ID proof, जिस उसके बाद आप जो है आधार कार्ड कुछ भी दे सकते हैं आईडी प्रूफ में, और आधार नंबर देना, ये सब कंपलसरी है। जिस पे भी रेड तरह का रेड स्टार बना वो सब कंपलसरी है। उसके बाद आपको करस्पॉन्डेंस एड्रेस और permanent address, correspondence address permanent address same हो सकता है। यदि आप अलग डिफरेंट जगह पे आपका करेंट लोकेशन है तो आप उसके हिसाब से भी दे सकते हैं। करस्पॉन्डेंस एड्रेस में करेंट एड्रेस दे सकते हैं और परमानेंट एड्रेस में जहाँ घर का एड्रेस होगा वो दे सकते हैं। उसके बाद अगर आपका देख लिखा हुआ है यहाँ पे click if permanent address is the same as correspondence, तो आप करस्पॉन्डेंस एड्रेस डाल के सीधा टिक कीजिएगा तो फिर ये फिल करने की आपको नीड नहीं है। उसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे और आप सेव कर देंगे। तो आप देखिए ये एप्लीकेशन फॉर्म फॉर URN है। उसके बाद आपको फीस पेमेंट करना पड़ेगा। फीस पेमेंट करने के बाद कंफर्मेशन मिल जाएगा। ये आपको रजिस्ट्रेशन फीस होगी। उसके बाद आप कोई भी सब्जेक्ट, जिस सब्जेक्ट में एडमिशन लेना चाहते हैं, फिर आपको यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि आपको click here online form for under graduate programme. फिर आपको अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम में अगर आप जिस तरह में भी एडमिशन लेना चाहते हैं, या आप under under graduate professional programme में एडमिशन लेना चाहते हैं, या आप बीएड बीएलएड में एडमिशन लेना चाहते हैं, डी फार्मा में एडमिशन लेना चाहते हैं, इस तरह से आपको यहाँ पे सारे कोर्सेज का दिया गया है। आप उस पर क्लिक करके आप वो यू आर एन यूज़ करके आप आगे फॉर्म फिल कर पाएंगे। जब आप ऑनलाइन अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम पे या अंडर ग्रेजुएट प्रोफेशनल प्रोग्राम जिसका भी आपको फॉर्म भरना है उस पर जैसे क्लिक करेंगे तो आपको इस तरह का इंटरफेरेंस खुल के आ जाएगा। इसमें दिया है कि रिक्वायरमेंट्स फॉर आपको फॉर्म सबमिशन के लिए क्या क्या चीज़ की जरूरत पड़ेगी। सबसे पहले L U R N number जो हम आपको अभी बताया कैसे जनरेट करना है। उसके बाद valid email I D, Aadhaar number, mobile number चाहिए होगा आपको। अल्टरनेट मोबाइल नंबर अगर आप पेरेंट का देते हैं तो बेहतर है। और आपको फोटो सिग्नेचर, फोटो याद रखिएगा पचास के बी से नीचे का होना चाहिए और आपको सिग्नेचर भी पचास के बी से नीचे का होना चाहिए। उसके बाद आईडी प्रूफ चाहिए होगा, any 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 of the following entering the number at designated place in the online application form, जिसमें से Aadhaar card, voter ID card, driving licence, passport, इसमें से कोई एक होना चाहिए। एप्लीकेशन फॉर्म की बात करें, फीस की बात करें तो जनरल ई डब्ल्यू एस ओबीसी के लिए आठ सौ है, एस सी एस टी के लिए चार सौ है और डिफरेंशियली एबल्ड मतलब फिजिकली एबल्ड स्टूडेंट के लिए चार सौ है। तो ये सारी रिक्वायरमेंट आपको फॉर्म फिल करने के समय ज़रूरत पड़ेगा। उसके बाद आपको कैटेगरी सर्टिफिकेट की ज़रूरत पड़ेगा। अगर आप किसी भी कैटेगरी के लिए आप क्लेम करते हैं, चाहे ई डब्ल्यू एस हो या ओ बी सी हो या एस सी एस टी हो, तो आपको ये देना पड़ेगा। उसके बाद आपको ओ बी सी इशूड एक साल से पहले, सॉरी आपको कह रहा है इशू विद इन थ्री ईयर, है ना, तीन साल आपको तीन साल से पहले का होना, मतलब तीन साल कम से कम, ज़्यादा से ज़्यादा तीन साल तक का होना चाहिए। उससे ज़्यादा का होगा तो नहीं होगा, उससे कम का होगा तो सही होगा। मतलब कि आपको एक जुलाई दो हज़ार इक्कीस के बाद का होना चाहिए, एक जुलाई एडमिशन ईयर जो है उस समय तक तीन साल होना चाहिए। एन सी एल के लिए भी वही सेम क्राइटेरिया है। उसके बाद इनकम सर्टिफिकेट चाहिए होगा। Applicant applicants will have to enter the number of this certificate at the time of filling. अगर आप किसी कैटेगरी से हैं और या जनरल से हैं तो जनरल के लिए तो ये इनकम की ज़रूरत नहीं होती है, बट अगर आपको अगर आप किसी और ओबीसी सेलेक्ट करते हो तो आपको इनकम सर्टिफिकेट अगर मांगा जा रहा है तो आपको वो देना पड़ेगा रिजर्वेशन के लिए। फिर ये सब आप पढ़ लीजिएगा, इंपॉर्टेंट नोट सब ये सब दिया गया है। और आप यहाँ पे डिक्लेरेशन करेंगे, I agree पे क्लिक करेंगे और नीचे रजिस्टर ऑन एडमिशन पोर्टल पे क्लिक करेंगे। जैसे एडमिशन पोर्टल पे क्लिक करेंगे इस तरह का आपको खुल के आ जाएगा, यह सेंट्रलाइज्ड एडमिशन फॉर्म आ जाएगा। इसमें आपको रजिस्ट्रेशन आपको यहाँ पे करना होगा। रजिस्ट्रेशन में कुछ नहीं करना होगा, L U R N number डालना होगा और आपका डेट ऑफ बर्थ डालना होगा। उसके बाद पर्सनल डिटेल डालने होंगे, ऑलमोस्ट आपने डाल चुके हैं वही सब रहेंगे। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन डालना होगा, अंडर ग्रेजुएट के लिए डाल रहे हैं तो आपको इंटरमीडिएट के सारे डिटेल डालने पड़ेंगे। उसके बाद डॉक्यूमेंट्स आपको अपलोड करना पड़ेगा। प्रीव्यू कीजिएगा एप्लीकेशन फॉर्म आपका सही है गलत है, किसी तरह कोई मिस्टेक है तो वहाँ से एडिट कर सकते हैं। उसके बाद आपको एप्लीकेशन फॉर्म फी पेमेंट करना पड़ेगा। जैसे कि हमने बताया कि अंडर ग्रेजुएट के लिए जनरल ई डब्ल्यू एस ओबीसी के लिए आठ सौ है, एस सी एस टी और पी डब्ल्यू डी कैटेगरी के लिए आपको चार सौ है। उसके बाद ये आप जैसे फीस पेमेंट करेंगे आपका कंफर्म हो जाएगा। तो ये आपका पूरा फॉर्म फिल करने का प्रोसेस था। अगर किसी तरह का कंफ्यूजन अभी भी है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। हम आशा करते हैं कि आप लोग किसी तरह का कोई आपको फॉर्म फिल करने में अब दिक्कत नहीं आएगी। चलिए आज के वीडियो में बस इतना ही। आगे हमारे साथ बने रहिए, जैसे ही पोस्ट ग्रेजुएट का आएगा हम उसका भी इन्फॉर्मेशन लेकर आप तक जरूर आएंगे। तो यहाँ तक वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया।